स्टूडेंट्स, इस वाले वीडियो में एक सिंपल सी चीज बताना चाहता हूं। आपका एकमात्र साथी है इस नीट की तैयारी में SELF CONFIDENCE. आपको यदि खुद पे विश्वास है आप कुछ भी कर सकते हैं। यदि आपको खुद के ऊपर विश्वास नहीं है, मेरे पास बहुत सारे कॉल आते हैं जिसमें स्टूडेंट बोलता है कि सर खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, मेरी तैयारी हो जाएगी क्या, मेरी तैयारी ठीक चल रही है क्या, सर आप थोड़ा मोटिवेट कर दीजिए। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, आपको मोटिवेशन खुद के अंदर से मिलेगा। ये मिलता कैसे है? मॉक टेस्ट लिख के, ठीक है। और मैंने आपको क्या बोला है, मॉक टेस्ट से पहले आपको थ्योरी पढ़नी है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, यानी ये पार्ट हुआ सिलेबस कंप्लीशन, जो भी सिलेबस है मॉक टेस्ट का, है ना, ये पार्ट हुआ सिलेबस कंप्लीशन। और उसके बाद आपको रिवीजन करना है। ये जो सिलेबस कंप्लीट हो गया इसको रिवाइज करना है, उसके बाद मॉक टेस्ट देना है। और इस मॉक टेस्ट से आपको पता चलता है आप कहां पे खड़े हैं, आपका परफॉर्मेंस इंप्रूव हो रहा है नहीं हो रहा। ये वो चीज है जो आपको SELF CONFIDENCE देती है। और ये जो SELF CONFIDENCE है ये नीट की तैयारी में आपका सबसे बड़ा साथी है। कोई और आपको ये कॉन्फिडेंस नहीं दे सकता। आपके पेरेंट्स आपका कितना भी अच्छा ख्याल रख रहे हो, जब भी आप अपने दोस्तों से बात करते हैं वो आपको अच्छी अच्छी चीजें बोलते हैं, बट अल्टीमेटली कॉन्फिडेंस अंदर से आता है। और कॉन्फिडेंस अंदर यहां पे जो स्कोर है जब वो इंप्रूव हो रहा होता है तो वो आता है। हम अपनी तरफ से ये कोशिश कर रहे हैं कि नीट के एग्जाम के पैटर्न पे ही इन मॉक टेस्ट को रखें, स्ट्रिक्टली NCERT बेस्ड। थ्योरी में आप देख रहे होंगे बहुत सारा एनसीईआरटी पे फोकस है, क्वेश्चंस के अंदर आपको एनसीईआरटी वाले मिलेंगे और यहां पे भी आपको एनसीईआरटी वाले मिलेंगे। पर मुद्दे की बात यह है कि आप इनसे भाग नहीं सकते हैं। एक तारीख को टेस्ट है, देना है, संडे और आधा सैटरडे रिवीजन करना है और उससे पहले चैप्टर खत्म कर लेना है। तो बच्चों इन चीजों का ध्यान रखना है। ये जो मॉक टेस्ट है ये आपको बिगेस्ट कॉन्फिडेंस देंगे और आपको जब खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस आना चालू हो जाएगा ना तो अपने आप आपकी तैयारी सेटअप हो जाएगी। आपका रूटीन है, रात को नींद आएगी और टेस्ट में आपको अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव होता हुआ दिखाई देगा, तो आपकी परफॉर्मेंस इंप्रूव होना चालू हो जाएगी। आपको खुद को समझ में आ जाएगा कि हाँ आपके बस की है। तो ये चीज समझ लीजिए, without believing in yourself you can not crack NEET. और आपको बिलीफ मिलेगा मॉक टेस्ट लिख के। तो बच्चों मैं इतनी छोटी सी चीज आपको बता देना चाहता था, मॉक टेस्ट को सीरियसली लीजिए, मॉक टेस्ट को लाइटली मत लीजिए। मॉक टेस्ट को ऐसे लीजिए मानो आपको नीट का एग्जाम है। जैसे नीट के पहले आप रिवाइज कर रहे होंगे, जैसे नीट के पहले आप सिलेबस खत्म करने की कोशिश कर रहे होंगे, हर एक मॉक टेस्ट वो अपॉर्चुनिटी है जिसमें आपको करना है, क्योंकि मॉक टेस्ट आपको कॉन्फिडेंस देता है और वही कॉन्फिडेंस आपको चाहिए तैयारी में। ठीक है बच्चों, बात समझ में आ गई? वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। आप मॉक टेस्ट लिखेंगे, एक फरवरी को मॉक टेस्ट है, ठीक है, अचीवर बैच और इंस्पायर बैच दोनों का, ठीक है। लिंक मैंने वीडियो में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया टेस्ट सीरीज का, पर आपसे कमिटमेंट चाहिए, आप मॉक टेस्ट से भागेंगे नहीं, क्योंकि मॉक टेस्ट से कॉन्फिडेंस मिलता है और खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस आपका सबसे बड़ा साथी है नीट की तैयारी में। ठीक है बच्चों।